Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं continuity and connectedness. इससे रिलेटेड एक theorem है। देखिए, let X and Y be metric spaces. दो metric spaces हमें गिवन है। Let's draw side by side. X metric space and this is Y metric space. F function define हो रहा है from X to Y be continuous function. एक फंक्शन डिफाइन हुआ that is from X to Y, F function है और ये हमारी metric space X है और ये metric space Y है और ये फंक्शन हमें क्या गिवन है, this is a continuous function. If E is connected subset of X, हमें सबसेट ऑफ X given है यहाँ पे E, ओके, ये एक connected subset है E। हमें प्रूफ क्या करना है, F E is connected subset of Y। यहाँ पे अगर हमारे पास एक एफ ई सबसेट बनता है इसका Y का, तो हम क्या बोलेंगे कि एफ ई जो है वो भी क्या है, कनेक्टेड है। ये चीज़ हमने प्रूफ करनी है। ध्यान से देखिए, एक एक्स metric space गिवन है और एक वाई metric space गिवन है, इनके ऊपर एक फंक्शन डिफाइन हो रहा है that is F. तो ई metric space यहाँ पे हमें गिवन है, ये ई सेट गिवन है इस metric space के अंदर। ई सेट क्या है हमारे पास, ये एक connected set है और एफ ई को हमने क्या प्रूफ करना है, ये भी क्या है, कनेक्टेड है। देखिए अगर यहाँ पे कोई पॉइंट एक्स है तो यहाँ पे अगर फंक्शन अप्लाई हो रहा है तो यहाँ पे उसकी इमेज आएगी एफ एक्स, अगर पॉइंट वाई है तो इसकी इमेज आएगी एफ वाई। इस तरह से यहाँ पे ई के बहुत सारे पॉइंट्स हैं, उसके लिए जो यहाँ पे इमेज का जो सेट बनेगा उस सेट को मुझे क्या प्रूफ करना है कि अगर ये कनेक्टेड है तो उसकी इमेज का जो सेट बनेगा वो सेट भी क्या होगा, कनेक्टेड होगा। अब connected sets क्या होते हैं ये डेफिनेशंस मैं आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। कंपैक्टनेस और connectedness का प्रॉपर टॉपिक हम कर चुके हैं, उससे रिलेटेड theorems हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो Real Analysis का लिंक आपके पास playlist में गिवन है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। कंपैक्टनेस connectedness की अलग से आपको playlist मिल जाएगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और connectedness की definition आपको क्लियर होनी इसके लिए ज़रूरी है, ठीक है। देखिए ये theorem इस तरह से भी आ जाती है और इसको कई बार इस तरह से भी पूछा जाता है। इसका सेकंड देखिए किस तरह से ये theorem पूछी जाती है। Continuous image of connected set is connected, just इतना लिख दिया जाता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ध्यान से इसको देख लेना, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। Continuous image of connected set is connected, इसको ध्यान से देखना। कॉन्टिन्यूअस इमेज का क्या मतलब है, मीन्स अगर ये फंक्शन अप्लाई हुआ, ये इसकी कॉन्टिन्यूअस इमेज होगी, ये एक एक्स metric space है, इसके ऊपर एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन अप्लाई हुआ, ये बन गई इसकी एक continuous image. Clear. Of connected set, ये है ई सेट, इसके ऊपर ये फंक्शन अप्लाई हुआ है और ये एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन अप्लाई हुआ है, ये connected set है, तो इसकी जो कॉन्टिन्यूस इमेज आएगी वो भी क्या होगी, कनेक्टेड होगी, ठीक है। ये connected set है, इसकी एक कॉन्टिन्यूस इमेज आई और ये भी क्या है, कनेक्टेड है, और कॉन्टिन्यूस इमेज यहाँ पे क्या बन गई, एफ फंक्शन बन गया। क्लियर। इस तरह से अगर आपको पूछ लिया जाता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, वो यही theorem है, ठीक है। इस तरह से भी पूछ लिया जाता है और इस तरह से भी पूछ लिया जाता है।
चलिए इसका प्रूफ देखते हैं। स्टेटमेंट आई होप आपको क्लियर हो गई है। इसका प्रूफ देखते हैं। देखिए connected sets क्या होते हैं, थोड़ा सा आपको हिंट देती हूँ। connected sets में क्या है, इसकी definition ऑलरेडी मैं आपको बहुत अच्छी तरह से करवा चुकी हूँ, वह definition वाली वीडियो भी देख सकते हैं। और connected set एग्जैक्टली होते क्या, मैं आपको थोड़ा सा बताती हूँ। जो सेपरेटेड सेट्स होते हैं वो क्या होते हैं, डिसकनेक्टेड होते हैं। अगर वो सेपरेटेड नहीं है तो वो कनेक्टेड है, ठीक है। ना तो वो डिसजॉइंट है, ना वो सेपरेटेड हैं और ना ही वो नॉन एम्प्टी हैं। अगर वो इस तरह से हैं तो वो क्या हैं, कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो अगर ये इसमें से ये सारी चीज़ क्लियर होती है, ये नॉन एम्प्टी है, ये सेपरेटेड भी है, ये डिसजॉइंट भी है, तो हम इनको क्या बोल देंगे, ये क्या होते हैं, डिसकनेक्टेड सेट्स। ये किसकी definition है, डिसकनेक्टेड सेट्स की। और जो सेट डिसकनेक्टेड नहीं होते हैं वो क्या होते हैं, वो कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो डिसकनेक्टेड के लिए अगर हम ये चीज़ें प्रूफ करते हैं, अगर ये सेट डिसकनेक्टेड नहीं होते हैं तो वो क्या होते हैं, connected sets होते हैं। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गई। तो अब यहाँ पे हमें क्या प्रूफ करना है, ये एफ ई क्या है, कनेक्टेड है। तो हम क्या करते हैं, एज्यूम कर लेते हैं let F E is disconnected. हमें इसको प्रूफ करना है कि ये कनेक्टेड है, हम इसको डिसकनेक्टेड लेके चलते हैं और इसको हम कंट्राडिक्शन से प्रूफ करते हैं, ठीक है। अगर ये डिसकनेक्टेड है तो हमारे पास क्या होगा, इट इम्प्लाइज देयर एग्जिस्ट, मैंने अभी आपको बताया, there exist two non empty, non empty disjoint and separated sets, separated sets G and H such that what will be that f of E will be equal to G union H. देखिए ध्यान से, अगर ये डिसकनेक्टेड है एफ ई तो क्या चीज़ें ट्रू होती हैं, ये नॉन एम्प्टी होंगे, दो सेट्स इसमें एग्जिस्ट करेंगे, वो दो सेट्स भी हम ड्रॉ कर लेते हैं कि ये जो है ये दो नॉन एम्प्टी सेट्स की यूनियन बन जाएगी। ये क्या बन जाएगी, ये एक सेट जी बना, ये एक सेट एच बना, और ये ई एफ ई जो है वो क्या बन गई, ये यूनियन बन गई इन दो सेट्स की। अगर ये डिसकनेक्टेड है, हमने इसको क्या ले लिया, ये क्या है, डिसकनेक्टेड है, डिसकनेक्टेड ले लिया तो मैंने इसको इस तरह से ले लिया और ये दोनों डिसजॉइंट है। ये क्या होंगे, डिसजॉइंट होंगे। G and H means G intersection H जो किसके इक्वल होगी, फाई के इक्वल होगी, ठीक है। देन ये सेपरेटेड है, सेपरेटेड का मतलब क्या होता है, सेपरेटेड का मतलब होता है G closure intersection H is equal to phi and G intersection H closure is equal to phi. जब मैंने आपको सेपरेटेड सेट्स की definition करवाई थी, मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से ये चीज़ क्लियर करवाई थी और उसमें ये चीज़ theorems भी मैंने इससे रिलेटेड बहुत अच्छी तरह से आपको करवाई हुई है। और जो स्टूडेंट्स रेगुलरली मेरी वीडियोस देख रहे हैं उनको ये बात सोचने की ज़रूरत नहीं है, वो साथ साथ बोलते हैं जब सेपरेटेड सेट्स पता चलता है, साथ के साथ बोलते हैं G closure intersection H is equal to phi, G intersection H closure is equal to phi. हम इतनी बार इस टॉपिक पे बात कर चुके हैं सो मेनी टाइम्स। तो ये इसमें क्या बात होगी, एफ ई जो है अगर ये डिसकनेक्टेड मैं ले रही हूँ तो क्या होगा, नॉन एम्प्टी होगा, डिसजॉइंट सेट होगा और ये सेपरेटेड सेट होगा, ठीक है। ये जो जी एंड एच हैं दो सेपरेटेड सेट्स मिलेंगे हमें और डिसजॉइंट मिलेंगे, और एफ ई किसी किसके इक्वल आएगा, जी यूनियन एच के इक्वल आएगा। ओके, चलिए आगे हम चेक करते हैं। अब हम क्या करते हैं, अगर यहाँ पे एक जी सेट मुझे मिल गया तो इस सेट की एक प्री इमेज यहाँ पे आएगी और वो सेट क्या होगा, एफ इनवर्स जी। इस एच की भी एक प्री इमेज यहाँ पे आएगी, वो क्या होगी, एफ इनवर्स एच होगी। और मैं क्या करती हूँ, दो सेट बनाती हूँ, एक सेट में ले लेती हूँ ए, एक सेट में ले लेती हूँ बी, और उसको क्या लेती हूँ, इस एफ इनवर्स जी का, ए को मैं क्या लेती हूँ, एफ इनवर्स जी की इंटरसेक्शन कर देती हूँ इसकी ई के साथ, ठीक है। और एच को मैं क्या लेती हूँ, बी में क्या लेती हूँ, एफ इनवर्स एच की इंटरसेक्शन कर देती हूँ मैं ई के साथ। देखिए ध्यान से पता चलेगा आपको। ए हम लेते हैं एक set, let A is equal to जो उसकी इमेज आएगी एफ इनवर्स जी, इसकी इंटरसेक्शन हम कर लेते हैं ई के साथ, ठीक है। देन हम एक बी सेट कंसिडर करते हैं एफ इनवर्स एच और उसकी इंटरसेक्शन किसके साथ कर लेते हैं, ई सेट के साथ। ई सेट क्या है हमारा, जो एक्स metric space के अंदर ये जो connected set हमें गिवन है, ई सेट वो है। हमने क्या लिया, ये दो इमेज ले ली, ठीक है। ये एफ इनवर्स जी इधर आएगा तो यहाँ पे एच की भी एक इमेज आएगी एफ इनवर्स एच, तो ये चीज़ हमने ले ली और उसकी इंटरसेक्शन किसके साथ ले ली, ई के साथ उसकी इंटरसेक्शन ले ली। ये दो सेट्स मैंने कंसीडर कर लिए। अब अगर मैं चेक करती हूँ A union B, A union B, चलिए चेक करते हैं ये किसके इक्वल आता है, F inverse G intersection E union F inverse H intersection E, इसके इक्वल आएगा। इसको मैं किस तरह से लिख सकती हूँ, F inverse G union F inverse H, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, intersection E will be equal to F inverse G union H लिख सकती हूँ इसको मैं, इंटरसेक्शन ई, इस चीज़ को इस तरह से लिख सकती हूँ मैं, एफ इनवर्स कॉमन लेके जी यूनियन एच, और इस सारे की यूनियन किस इंटरसेक्शन किसके साथ आएगी, that will be intersection E, ठीक है। F inverse G union H intersection E, इस तरह से। अब ये जो जी यूनियन एच है वो मेरे किसके इक्वल है, एफ ई के इक्वल है, इसको हम नंबर वन दे देते हैं। तो जी यूनियन एच किसके इक्वल है, एफ ई के इक्वल है, यहाँ पे इसकी वैल्यू मैं लिख लेती हूँ।
F inverse that is F of E के इक्वल है और इंटरसेक्शन इसकी किसके साथ, ई के साथ। अब यहाँ पे एफ इनवर्स एफ हो गया तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए, क्या बच गया, E is equal to E और साथ में क्या आ गया, इंटरसेक्शन ई, तो ई की इंटरसेक्शन ई के साथ क्या आ गई, ई ही आ गई। मीन्स हमारे पास क्या चीज़ आ गई, A union B is equal to E. Means हमारा क्या हो गया कि जब मैंने दो सेट्स कंसिडर किए तो मुझे ये ई जो हैं वो इस तरह से ही डिवाइड हुए मिल गए, ए और बी, ठीक है ना। जो ई है वो ए और बी की यूनियन बन गई। मीन्स ए सेट अगर इसके अंदर ये वाला है और बी सेट इसके अंदर ये वाला है तो इन दोनों की यूनियन करती हूँ तो क्या सेट बन रहा है, ई सेट बन रहा है। तो कुछ इस तरह से ही वो बन गया, तो इसको भी हम इस तरह से मेंशन कर देते हैं। ये सेट मेरा ए बन गया और ये सेट मेरा बी बन गया, ठीक है। चलिए हम चेक करते हैं। देखिए मुझे एक चीज़ तो मिल गई, डिसकनेक्टेड होने के लिए एक चीज़ होती है E is equal to A union B. अगर मैं ये चीज़ बोलूँ कि अगर मेरे पास ए क्लोजर इंटरसेक्शन बी किसके इक्वल आ जाए, फाई के इक्वल आ जाए, या A intersection B closure is equal to phi आ जाए, तो मेरा ये क्लियर हो जाता है कि ये क्या है, सेपरेटेड सेट्स बन जाएँगे। अगर ये सेपरेटेड बन जाते हैं तो ये क्या हो जाएँगे, डिसकनेक्टेड हो जाएँगे, बट मुझे तो ये कनेक्टेड गिवन है, इस तरह से हम कंट्राडिक्शन पे पहुँच जाएँगे, ठीक है। तो चलिए हमारे पास ए यूनियन बी किसके इक्वल आ गया है, ई के इक्वल आ गया। अब हम चेक किसको करते हैं, ए क्लोजर इंटरसेक्शन बी को चेक करते हैं कि वो किसके इक्वल आता है। हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। A closure intersection B, A closure हमारे पास किसके इक्वल आएगा, F inverse G intersection E whole closure, clear. Intersection B हमारा किसके इक्वल है, F inverse H intersection E, clear है। इसको मैं किस तरह से लिख सकती हूँ, F inverse G closure intersection E closure, clear. अगर हमारे पास ए और बी दो सेट्स होते हैं, ए इंटरसेक्शन बी क्लोजर की हम बात करते हैं तो वो किसके इक्वल होता है, A inter A closure intersection B closure, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ये जो है ये सबसेट होता है इसका, ए इंटरसेक्शन बी क्लोजर जो है वो सबसेट होता है A closure intersection B closure का। तो हम यहाँ पे क्या चीज़ मेंशन कर सकते हैं, this is this subset of, this is the subset of F inverse G closure intersection E closure, और साथ में हमारे पास क्या आ रहा है, intersection of F inverse H intersection E. Clear है इतनी चीज़। That will be equal to, that will be equal to F inverse G closure intersection F inverse H, इस तरह से मैं लिख सकती हूँ। और जब बाद में मेरे पास क्या बचता है, इंटरसेक्शन ई और ई क्लोजर की, intersection of E closure intersection E. अब ये देखिए जो हमारा ई होता है वो किसके इक्वल होता है, E is the subset of E closure always, ठीक है। यहाँ पे हम इसको मेंशन भी कर देते हैं ये रिजल्ट को जो हमने यहाँ पे यूज़ किया है। हमने यहाँ पे रिजल्ट यूज़ किया है A intersection B closure that is the subset of A closure intersection B closure. हमें मेंशन करना चाहिए साथ में, हमारा क्लियरिटी पता चलती है। अब E that is the subset of E closure, तो इसका मतलब हमारे पास क्या आ जाएगा, जो ई क्लोजर इंटरसेक्शन ई है वो किसके इक्वल आ जाएगी, ई के ही इक्वल आ जाएगी, ठीक है। That will be equal to F inverse G whole closure intersection F inverse H intersection, अब यहाँ पे इसकी जगह पे मेरे पास क्या आ जाएगा, that will be equal to E. Clear है। अब मेरे पास बचती है F inverse G whole closure. अब इसको आप चेक कीजिए, F inverse G whole closure, इसको आप कैसे लिख सकते हो, इसको हम लिख सकते हैं that will be the subset of, that will be the subset of F inverse G closure intersection F inverse H intersection E. अब इस चीज़ को मैंने इस तरह से क्यों लिखा एफ इनवर्स होल क्लोजर को, ये भी हम यहाँ पे मेंशन करेंगे, बिकॉज एफ इज कॉन्टिन्यूअस, और जो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है इसकी हमने एक थ्योरम की थी, F inverse G whole closure की अगर हम बात करें that will be the subset of F inverse G closure. Clear. ये हमने थ्योरम की थी लास्ट वीडियोस में, आप वहाँ से देख सकते हैं। लिमिट एंड continuity की playlist भी आपके पास है, उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा। इस थ्योरम का रिजल्ट क्या था, अगर एफ एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन होता है तो F inverse G whole closure जो है वो किसका सबसेट होगा, that will be the subset of F inverse G closure. और यहाँ पे मैंने इसकी जगह पे अब ये चीज़ इसीलिए लिख दी है और that is the subset of this. अब यहाँ पे इन दोनों को मैं इकट्ठा करती हूँ, is equal to F inverse G closure intersection H intersection E. यहाँ पे जी क्लोजर इंटरसेक्शन एच, यहाँ पे एफ इनवर्स मैंने इनका कॉमन ले लिया, जी क्लोजर इंटरसेक्शन एच। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात कही थी, यहाँ पे देखिए ये एफ ऑफ ई हमने डिसकनेक्टेड लिए थे और हमें दो नॉन एम्प्टी सेट मिले G and H that are just disjoint and separated sets. ये दोनों सेट्स क्या थे, ये डिसजॉइंट थे और सेपरेटेड थे। और सेपरेटेड सेट्स में क्या होता है, अगर जी और एच सेपरेटेड हैं तो G closure intersection H is equal to phi, G intersection H closure is equal to phi. और ये चीज़ सेपरेटेड की बात सुनते ही आपके माइंड में आ जानी चाहिए कि उसमें क्या होता है, G closure intersection H is equal to phi, G intersection H closure is equal to phi. तो यहाँ पे हमारे पास क्या चीज़ आ गई है, जी क्लोजर इंटरसेक्शन एच। देखिए यहाँ पे ये चीज़ नहीं बन गई है जी क्लोजर इंटरसेक्शन एच, और ये मेरे किसके इक्वल होगी, that will be equal to phi. तो मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर देती हूँ, F inverse Phi intersection E. अब मैं किसी भी सेट की इंटरसेक्शन अगर फाई के साथ करती हूँ तो क्या क्या आती है, वो फाई ही आएगी। और यहाँ पे हमें इसको मेंशन भी करना है किस चीज़ को, G closure intersection H is equal to phi as G and H are separated. क्यों ये आई है चीज़, बिकॉज ये क्या है हमें गिवन है, बिकॉज ये सेपरेटेड सेट्स हैं, तो सेपरेटेड सेट्स में G closure intersection H is equal to किसके इक्वल होती है, फाई के इक्वल होती है। इसका मतलब क्या आ गया, अब हमने वैल्यू किसकी निकाल ली है, हमने वैल्यू निकाली है ए क्लोजर इंटरसेक्शन बी की। ए क्लोजर इंटरसेक्शन बी हमारे पास किसके इक्वल आ गई है, that is equal to phi. ठीक है, ए क्लोजर इंटरसेक्शन बी हमारे पास किसके इक्वल आ गया, फाई के इक्वल आ गया। अब देखिए A closure intersection B is equal to phi, similarly we can say A intersection B closure that is equal to phi. ठीक है, तो ये दोनों वैल्यूज अब किस चीज़ के लिए ट्रू हैं। अब देखिए ए यूनियन बी हमारे पास किसके इक्वल आ गया, ई के इक्वल आ गया। A closure intersection B is equal to phi के इक्वल आ गया। A intersection B closure is equal to phi के इक्वल आ गया। तो इसका मतलब ये तो सेट्स क्या होंगे कि ये जो दोनों चीज़ें हैं हमें क्या प्रूफ कर रही हैं, it implies A and B are separated sets. A and B क्या हैं, सेपरेटेड सेट्स हैं। आल्सो ए यूनियन बी किसके इक्वल है, ई के इक्वल है। इट इम्प्लाइज जो ई है हमारा, E is disconnected. ई क्या बन गया, डिस्कनेक्टेड बन गया। बट हमें गिवन क्या है, चलिए हम चेक करते हैं। हमें गिवन है E is connected subset of X. E हमें क्या गिवन है, कनेक्टेड गिवन है। ठीक है, तो मेंशन करते हैं हम यहाँ पे कि ई तो हमें कनेक्टेड गिवन है, ये हमारा रिजल्ट है, बट ई इज कनेक्टेड, इसको हम क्या कहेंगे कि ये तो हमें गिवन है। ठीक है, so F E is connected. तो ये हमारी क्या हो गई है, कंट्राडिक्शन हो गई है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि एफ क्या है, कनेक्टेड है। ये तो कंट्राडिक्शन हो गई, तो इसका मतलब क्या आएगा कि एफ ई जो है वो क्या है, वो कनेक्टेड है। ये चीज़ हमने प्रूफ करनी थी, हेंस प्रूफ्ड। अगर आपको कहीं से कोई चीज़ समझ नहीं आई है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, keep watching.